एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। आज मैं गुजिया की रेसिपी आप सबसे शेयर कर रही हूँ। घर पे ही आप कैसे गुजिया एकदम मार्केट जैसे बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चूल्हा जला लिया है। इसमें डाल दी थी मैं घी। घी अच्छे से मेल्ट हो गया था तो घी में डाल दी थी मैं एक पैकेट सूजी। आधा किलो का जो पैकेट आता है ना वो पूरा डाल दी थी क्योंकि मैं ढेर सारा बना रही हूँ ना। पूरा डालने के बाद इसको भून लेना है। उधर मैं नारियल नारियल कट कर रही थी और इधर मेरी बहन बैठ के सूजी को भून रही थी। आग भी अच्छे से जल रहा है और इधर मेरे भाई भी हेल्प करने आ गया था। नारियल को मैं अच्छे से कट कर रही थी। फिर आ गई थी मैं सूजी को भूनने। सूजी अच्छे से भून गया था तो कपड़े पकड़ के मैं सूजी को उतार दे रही थी। सूजी को एक थाली में निकाल दे रही थी और सभी को अच्छे से समेटते हुए मतलब कढ़ाई से साफ़ कर दी थी। फिर वैसी कढ़ाई को वापस रख दी थी चूल्हे पे और डाल दी थी मैं थोड़ा सा घी और इसमें डाल दी थी ये ड्राई फ्रूट, सॉरी नारियल को। नारियल डालने के बाद इसमें डाल दी थी, नारियल को थोड़ा सा भून ली थी। उसके बाद डाल दी थी मैं शक्कर। शक्कर डालने के बाद इसको जब शक्कर मेल्ट होने लगेगा ना, थोड़ा सा पानी भी डाल दी थी मैं और अच्छे से मेल्ट होने दी थी शक्कर को। ज़्यादा नहीं डालना है, बस मतलब कि आधा कप डालना है और जब मतलब बॉयल आ जाएगा ना तो डाल देना है सूजी को। सूजी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे और थोड़ा सा इसमें मैं फूड कलर डाल रही हूँ, येलो कलर है तो इससे ना कलर अच्छा दिखेगा, मार्केट जैसा लुक आएगा।
जूता अच्छा से बैठा नुनू जूता देख तो कैसे बैठा है।
कलर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है।
ये ला
दो से तीन मिनट मतलब कि हाई फ्लेम पे पका रही हूँ क्योंकि चूल्हा अच्छे से जल रहा है ना, तो आपको नहीं भी दिख रहा होगा क्योंकि छोटा चूल्हा है ना, इसीलिए नहीं दिख रहा होगा।
जूता को खोल दे गर्मी लग रहा होगा। खोल दो जूता को खोल दो।
अच्छे से पका लेना है। देखिए बहुत अच्छे से पक गया है, इसका टेक्सचर इस तरह हो गया है। तो इसको मतलब कि निकाल दे रही हूँ मैं एक प्लेट में क्योंकि अच्छे से बन गया है ये, मतलब कि जो गुजिया के अंदर जाएगा ना बेटर वो बन गया है।
देखते बाबू मोर चेहरा तो नहीं
और इधर मैं आटा लगा रही हूँ, मैदा ले ली हूँ आधा किलो का। आधा किलो मैदा काफ़ी, आधा किलो मतलब कि जो अंदर बेटर भरेंगे ना तो आधा किलो सूजी से बनाए तो आधा किलो मैदा ही ले रही हूँ मैं। मैदा में थोड़े से तेल डाल के अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ मैं और मोयन लगा के ही मतलब गूँथना है। और इधर देखिए मैं छोटी छोटी लोई लेके बेल ले रही हूँ और इधर मैं एक गुजिया का साँचा ले ली हूँ, साँचा में अच्छे से बेल के डाल ले रही हूँ। और इसमें ना थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच मतलब कि बेटर को भर लेना है और इसे दबा लेना है। ऐसे सभी को आता ही होगा, जैसे कि ये गुजिया वाला जो साँचा आता है ना उसे तो बनाना ईजीली है, बेलना बस है और उसमें अंदर फिल करना है और दबा के निकाल लेना है।
नहीं खाए।
करने के बाद इधर तेल भी गर्म हो गया था चूल्हे पे, तो मैं इधर फ्राई करके निकाल रही हूँ।
मैं बनाई देबो खान तोरा दे तो खाता में।
जितना आएगा ना कढ़ाई में उतना ही डालिएगा, उसे ज़्यादा मत डालिएगा। और एक बैच निकाल ली थी, दूसरे बैच निकाल रही हूँ तो आपको वीडियो में शूट कर रही हूँ। इसी तरह करके सभी को तैयार कर लेना है, बहुत ईजी तरीका है। फ्लेम को हाई मत रखिएगा, थोड़ा सा कम चलने रखिएगा। ये तेल थोड़ा सा गर्म ज़्यादा हो गया था तो गुजिया अच्छे से सीख नहीं पाएगी, तो मैं इसको मतलब फ्लेम को कम करते हुए अच्छे से सेक ली थी। इस तरह से बनाई थी मैं गुजिया, बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको मेरी वीडियो कैसे लगती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये रेसिपी को मैं थोड़ी अच्छे से शूट नहीं कर पाई और नेक्स्ट टाइम अच्छे से शूट करूँगी। ये देखिए बहुत ही टेस्टी गुजिया बन के तैयार हो गई। इस तरह से बनाएंगे ना बहुत ही टेस्टी लगेगी। और वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है। और देखिए अगर पसंद आई हो ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।